हेलो एवरीवन, आज हम पेट स्कैन के बारे में बात करेंगे कि पेट स्कैन क्या होता है, यह टेस्ट क्यों किया जाता है, यह टेस्ट कैसे किया जाता है, इन सब विषयों पर आज हम थोड़ी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पेट स्कैन क्या है? पेट स्कैन या positron emission tomography एक ख़ास किस्म का स्कैन है जिसमें एक रेडियो एक्टिव ट्रेसर पेशेंट को दिया जाता है, जो कि आईवी इंजेक्शन के रास्ते से या फिर ओरली सॉल्यूशन से पेशेंट को दिया जाता है। शरीर के अंदरूनी अंग और ऊतक इस ट्रेसर को एब्जॉर्ब करते हैं। जो क्षेत्र अधिक ऊर्जा का उपयोग करते हैं वे इसे ज़्यादा अवशोषित कर लेते हैं। उसके बाद स्कैन की मदद से देखा जाता है कि शरीर में कहाँ पर कितना रेडियो एक्टिव ट्रेसर मौजूद हैं। इस टेस्ट से हमें क्या जानकारी मिलती है? इस टेस्ट से हम यह जान सकते हैं कि किसी एक अंग का ऑक्सीजन अपटेक क्या है, उसका मेटाबॉलिज्म कैसा है और उसमें ब्लड फ्लो कैसा है। इसलिए यह टेस्ट बहुत उपयोगी है कैंसर में, मेटास्टेसिस में, कोरोनरी आर्टरी डिजीज़ में, ब्रेन ट्यूमर में और डिमेंशिया के पेशेंट में। यह टेस्ट कैसे किया जाता है? इस टेस्ट के लिए रेडियो एक्टिव ट्रेसर पेशेंट को दिया जाता है, जो कि आईवी इंजेक्शन के रास्ते से या फिर ओरली सॉल्यूशन से पेशेंट को दिया जा सकता है। उसके बाद पेशेंट को कपड़े निकाल कर हॉस्पिटल गाउन पहनाकर एक टेबल पर लिटा दिया जाता है। यह टेबल एक टनल शेप्ड मशीन के अंदर जाता है और उसके इमेजेस लिए जाते हैं। क्या इस टेस्ट के समय दर्द का एहसास होता है? इस टेस्ट के समय आमतौर पर दर्द का एहसास नहीं होता, लेकिन यदि ट्रेसर आईवी इंजेक्शन से दिया गया है तो थोड़ा सा दर्द महसूस हो सकता है। क्या इस टेस्ट को करने का कोई रिस्क है? नहीं, आमतौर पर इस टेस्ट को करने का कोई रिस्क नहीं है। इस टेस्ट को करने में कितना समय लगता है? इस टेस्ट को करने में आधे घंटे तक का समय लग सकता है। क्या इस टेस्ट से पहले और बाद में कोई ख़ास इंस्ट्रक्शन दिया जाता है? इस टेस्ट से पहले पेशेंट से सभी मेटल ऑब्जेक्ट्स जैसे घड़ी, चैन, ज्वेलरी इत्यादि को निकालने को कहा जाता है। इस टेस्ट के बाद पेशेंट को भरपूर मात्रा में पानी पीने की सलाह दी जाती है ताकि ट्रेसर इफेक्टिवली शरीर से बाहर निकल जाए। पेट सीटी या पेट एमआरआई क्या होता है? पेट सीटी या पेट एमआरआई एक ख़ास किस्म के टेस्ट हैं जिसमें पेट स्कैन और सीटी स्कैन या एमआरआई एक साथ किए जाते हैं। इस टेस्ट के लिए दो फिल्म निकाले जाते हैं, पहला बगैर ट्रेसर के और दूसरा रेडियो एक्टिव ट्रेसर देने के बाद। सीटी स्कैन या एमआरआई स्कैन से हमें एक ऑर्गन का एनाटॉमिकल इंफॉर्मेशन मिलता है और पेट स्कैन की मदद से हमें उस ऑर्गन के मेटाबॉलिज्म की इंफॉर्मेशन मिलती है। इसलिए कभी-कभी दोनों स्कैन एक साथ करने की ज़रूरत होती है।